हेलो दोस्तों, मैं नितिन एक बार फिर स्वागत है आपका अपने परिवार इजी टू सक्सेस में। दोस्तों, अपनी मध्यप्रदेश जिला दर्शन की सीरीज चल रही थी और अभी लगभग पंद्रह या सोलह ज़िले हो चुके थे। कल अपन ने खंडवा जिला पढ़ा था और खंडवा जिले की क्विज ली थी। हाँ, आज अपन पढ़ने वाले हैं खरगोन जिला, ठीक है दोस्तों। और ये जो वीडियो आप देख रहे हो, आज ये वीडियो आपको लेट मिलने वाला है, यानी लेट मिलेगा क्योंकि मैं थोड़ा सा भी आउट ऑफ एमपी हूँ, और सॉरी आउट ऑफ टाउन हूँ, इसलिए जैसे घर जाऊँगा उसके बाद ये सेंड करूँगा तो कम से कम एक या डेढ़ बज जाएगी, ठीक है, दिन के। तो एक डेढ़ बजे के लगभग आपको ये वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज शुरू करते हैं अपन खरगोन जिला यानी कि पश्चिमी निमाड़। कल अपन ने जो पढ़ा था वो पूर्वी निमाड़ था, खंडवा पढ़ा था कल अपन ने, और वो कौन सा निमाड़ था, पूर्वी निमाड़ था। और आज पढ़ेंगे अपन खरगोन और पश्चिमी निमाड़। ये निमाड़ नाम क्यों रखा ये भी आज मैं आपको क्लियर करूंगा, क्योंकि निमाड़ पढ़ रहे हैं अपन, कल भी निमाड़ पढ़ा, आज भी निमाड़ पढ़ा, तो पता होना चाहिए निमाड़ नाम क्यों रखा। चलिए बात करते हैं पहले तहसील की। तो तहसील जो आती है खरगोन जिले में वो आती है बड़वा, महेश्वर, भीकनगांव, गोनगांव, झिरनिया, भगवान भगवानपुरा, सेंधवा, सिनगांव, कासरावाड़ और खरगोन। ये जो है प्रमुख तहसीलें, मतलब नौ तहसीलें हैं टोटल, ठीक है। तो ये जो तहसीलें हैं प्रमुख तहसीलें हैं, इनके गांव के नाम, तहसील के नाम थोड़े से समझ में नहीं आते, बोलने में थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन जो हो सकता है उल्टा सीधा हो सकता है, इसलिए यहाँ इंग्लिश में है इंग्लिश वालों के लिए, और अंदर पीडीएफ में हिंदी में नाम मिल जाएंगे हिंदी बंडी वालों के लिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अपन। तो राज्य है मध्यप्रदेश, अपना जिला जो लगता है वो खरगोन ही लगेगा, जिसको पश्चिमी निमाड़ के नाम से अपन जानते हैं। जिला मुख्यालय खरगोन और संभाग इंदौर, ठीक है। जनसंख्या की बात करें, जनसंख्या है दस लाख चौवन हज़ार नौ सौ पाँच यहाँ की जनसंख्या है, हालांकि खंडवा से कम है, ठीक है। विकास दर भी कम है यहाँ पर, zero point one seven one nine seven इसका विकास दर है टोटल। अगर लिंग अनुपात की बात करें तो लिंग अनुपात काफ़ी ठीक है यहाँ का, क्योंकि एक हज़ार आठ लिंग अनुपात है, एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार आठ महिलाएं हैं। साक्षरता दर छियासठ दशमलव आठ सात प्रतिशत है, या फिर अपन इसको 67% भी साक्षरता दर बोल सकते हैं। क्षेत्रफल है 8010 वर्ग किलोमीटर टोटल इसका क्षेत्रफल है, और जनसंख्या घनत्व है इसका 233 वर्ग किलोमीटर, एक किलोमीटर के दायरे में 233 लोग निवास करते हैं, ठीक है। तहसीलें हिंदी में लिखी हैं खरगोन, गोगा गोगावन, भगवानपुर, सिनगांव, महेश्वर, भीका भीकनगांव, झिरनिया, बरवा और कासरवाड़, ठीक है। ऐसा लग रहा है इंग्लिश में पढ़ना ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। चलिए, तो ये हैं इनकी टोटल तहसीलें हैं, ठीक है। कितनी तहसीलें हैं अपने पास? नौ तहसीलें हैं, ठीक है। चार ये हैं, चार ये हैं, आठ और एक ये नौ, टोटल नौ तहसीलें अपने पास। तो ये है इसकी खरगोन जिले की तहसीलें।
लोकसभा क्षेत्र की बात करें अपन इसका, तो लोकसभा क्षेत्र जो मिलेगा आपको खरगोन मिलेगा इसका। और विधानसभा क्षेत्र इसके चार लगते हैं, कौन कौन से? महेश्वर, भीकनगांव, बरवाह और कासरावाड़ा, ठीक है। ये चार जो हैं इसके खरगोन के लोकसभा क्षेत्र लगते हैं। भाषाएं की बात करें तो यहाँ की प्रमुख भाषा जो है वो निमाड़ी है, और फिर उसके बाद अन्य भाषाएं में गुजराती, बरेली और पाल्या, ये भाषा है। प्रमुख नदियां में नर्मदा नदी यहाँ की प्रमुख है, महेश्वर नदी किनारे, महेश्वर जो नर्मदा नदी किनारे बसा हुआ है, और अन्य नदी में कुंडा और बेदा, ये नदियां हैं इसकी, ठीक है। चलिए पर्यटन स्थल की अगर बात करें तो पर्यटन स्थल में यहाँ पर देजला, देवरा, राजेश्वर मंदिर, महालक्ष्मी नारायण मंदिर, महान पेशवा बाजीराव मकबरा, महान पेशवा बाजीराव द्वितीय जो थे उनका मकबरा है। बाजीराव मस्तानी की कहानी आपने सबने सुनी होगी, शायद मूवी देखी होगी, उन्हीं बाजीराव की बात हो रही है। और नवग्रह मंदिर, ये जो है यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल हैं, हालांकि इनके डिटेल जो है मैं अंदर दूंगा, ठीक है। शासकीय कॉलेज की बात करें, पंडित जवाहरलाल नेहरू शासकीय कॉलेज, शासकीय कॉलेज भीकनगांव, पीजी कॉलेज और शासकीय कॉलेज डिग्री कॉलेज जो है, डिग्री कॉलेज बड़वा, शासकीय कॉलेज ये भी वही है, और शासकीय कन्या कॉलेज जो है वो सनावद, ठीक है। सनावद प्रमुख है खरगोन जिले का, ठीक है। क्यों है वो बाद में बताऊंगा। चलिए, तो कॉलेज से कोई मतलब नहीं, कोई खास नहीं है, सिर्फ पता होना चाहिए। चलो जिले के बारे में जानकारी देखें अगर, तो खरगोन जिला जो है मध्यप्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी सीमा पर स्थित है, यानी खरगोन जिला मध्यप्रदेश के किस भाग में स्थित है, तो स्वाभाविक बात है यहाँ पर स्थित है, ठीक है, दक्षिण पश्चिमी सीमा पर स्थित है। इसका क्षेत्रफल अस्सी दस था, यहाँ तीस गलत लिख दिया है गलती से। इसका क्षेत्रफल जो है अस्सी दस है वर्ग किलोमीटर है। इस क्षेत्र जिले के उत्तर में धार, अगर ऐसा देखें तो यहाँ पर मिलेगा धार, इंदौर और देवास मिलेंगे, तीन मिलेंगे, इंदौर, देवास, धार। दक्षिण की बात करें तो महाराष्ट्र आता है, पूर्व में खंडवा की बात करते हैं खंडवा आएगा, और पश्चिम में बात करें तो बड़वानी आएगा, ठीक है। ये इसकी चतुर्सीमा होती है, ठीक है। ऊपर कौन कौन से हैं? धार है, इंदौर है, देवास है, दक्षिण में महाराष्ट्र है, पूर्व में खंडवा बुरहानपुर और पश्चिम में बड़वानी है, ठीक है। अगर मैप से याद करोगे तो जल्दी याद होता है। चलिए, नर्मदा घाटी के लगभग मध्य भाग में स्थित इस जिले के उत्तर में विंध्याचल एवं दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, यानी कि किन दो पर्वत श्रेणियों के बीच खरगोन स्थित है, तो ये विंध्याचल और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच में स्थित है। और नर्मदा नदी यहाँ से लगभग 50 किलोमीटर में बहती है, यानी खरगोन जिले के 50 किलोमीटर को कवर करती है नर्मदा जिला, ठीक, नर्मदा नदी। कुंदा और बेदा अन्य प्रमुख नदियाँ यहाँ की। देजला, देवड़ा, गढ़ी कलतारा, अवगंग नाला और अपर बेदा यहाँ की प्रमुख सिंचाई परियोजना है, ठीक है, जहाँ से किसानों को पानी मिलता है या फिर लाभान्वित करते हैं ये, ठीक है।
हालांकि 1 नवंबर 1956 को मध्यप्रदेश राज्य के गठन के समय ही ये पश्चिमी निमाड़ अस्तित्व में आ गया था। जब 1 नवंबर 1956 को मध्यप्रदेश का गठन हुआ था तभी पश्चिमी निमाड़ का भी गठन हो गया था, क्योंकि मैंने बताया था कि उन्नीस सौ छप्पन में पूर्वी निमाड़ और पश्चिमी निमाड़ ये दोनों अस्तित्व में आ गए थे। मगर बाद में जब उन्नीस सौ अंठानवे में 16 नए जिले बने थे तब इसमें दो नए जिले निकल के आए थे, खरगोन, खरगोन और बड़वानी। ठीक है, फिर से बता रहा हूँ कि पश्चिमी निमाड़ और पूर्वी निमाड़ जो था उनका गठन उन्नीस सौ छप्पन में हो गया था, अस्तित्व में आ चुके थे। मगर जो जिला था खरगोन वो उसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ अंठानवे में, जब सोलह जिले नए बने थे तब। तो कालांतर में प्रशासनिक आवश्यकताओं के कारण पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे को पश्चिमी निमाड़ के दो जिले खरगोन और बड़वानी में विभाजित किया गया था, यानी दो नए जिले बनाए गए थे, एक बड़वानी और एक खरगोन। ठीक है, महेश्वर पनबिजली तथा सिंचाई पर, सिंचाई योजना नर्मदा और बनी तीन प्रमुख पनबिजली व सिंचाई योजनाओं में से एक है। यानी कि अगर इनकी बात करें सिंचाई परियोजना में प्रमुख कौन-कौन सी, तो वो है एक महेश्वर पनबिजली, दूसरी जो है वो नर्मदा, और तीसरी जो है इसमें नहीं लिखा यार, यह नाम दिया था, ठीक है, नदी का यह नाम लिखा हुआ है बेंदा करके, ये है बेदा, ठीक है, ये यहाँ भी लिखा हुआ बेदा प्रमुख सिंचाई परियोजना। ठीक है, तो ये जो है ये तीन प्रमुख परियोजना है। ठीक है, महेश्वर, नर्मदा और बेदा, ये तीन जो है वो सिंचाई परियोजना प्रमुख है। ठीक है, अगर निमाड़ नाम क्यों रखा अगर वो देखें अपन तो देखते हैं कि आर्य और अनार्य सभ्यताओं की मिश्रित भूमि होने के कारण, आर्य अनार्य जो है कौन थे, ये इतिहास में हमने बहुत अच्छे से पढ़ने को मिलता है कि जब आर्यों का आगमन हुआ था भारत में तब ग्यारह कबीले हुआ करते थे, जिसमें से छः पाँच आर्य कबीले थे। और दशराज युद्ध सुना होगा शायद इतिहास में आपने कि दशराज युद्ध हुआ था, तो वही थे आर्य और अनार्य लोग। तो आर्य अनार्य की सभ्यताओं का मिश्रित भूमि होने के कारण यह क्षेत्र निमार्य कहलाया था। क्या नाम से जाना जाता था? निमार्य के नाम से जाना जाता था, जो कालांतर में अपभ्रंश होकर निमार और फिर बाद में निमाड़ में परिवर्तित हो गया। ठीक है, निमार, निमार से निमार, निमार से निमाड़ हो गया। ठीक है, और एक अन्य मत के अनुसार ये भी जाना जाता है कि यहाँ पर नीम के वृक्ष थे बहुत सारे, इसीलिए इसका नाम जो है वो निमाड़ पड़ा था। ठीक है, अगर प्रमुख पर्यटन स्थल की बात करें, रुचि के स्थान की बात करें तो सबसे पहले आता है महेश्वर। महेश्वर जो है क्योंकि यहाँ का प्रमुख स्थान है, तो यह शहर हैहयवंशी राजा सहस्त्रार्जुन जो कि बहुत ज़्यादा शक्तिशाली था, जिसने रावण को भी पराजित किया था, ठीक है, की राजधानी रही है। मतलब हैहय वंश सहस्त्रार्जुन की राजधानी रही है। मगर हैहय को किसने मारा था? परशुराम ने मारा था। और परशुराम किसके पुत्र थे? जमदग्नि के, ठीक है। तो ऋषि जमदग्नि को प्रताड़ित करने के कारण उनके पुत्र भगवान परशुराम ने सहस्त्रार्जुन का वध किया था, ठीक है। कालांतर में महान देवी अहिल्याबाई होलकर ने भी राजधानी बनाई थी। मतलब हैहय की राजधानी तो थी ही ये, और अहिल्या अहिल्याबाई की भी राजधानी बनी थी ये, ठीक है।
नर्मदा नदी के किनारे बसा यह शहर अपने बहुत ही सुंदर और भव्य घाट एवं महेश्वरी साड़ी के लिए प्रसिद्ध है। बिल्कुल नोटिस करेंगे इस बात को कि खरगोन में क्या प्रसिद्ध है, तो महेश्वर की साड़ी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। और साथ ही आदि गुरु शंकराचार्य, जो शंकराचार्य थे हमारे गुरु भगवान है हिंदू धर्म के, वो और पंडित मंडन मिश्र का प्रसिद्ध शास्त्र यही हुआ था। शास्त्र का मतलब ये होता है कि जो युद्ध होते हैं वो शस्त्र से और शास्त्र से दोनों होते हैं। शस्त्र मतलब तलवार, भाला, गोली, बंदूक, लट्ठ चला लो, ये होते हैं शस्त्र, ठीक है। तो इनसे भी लट्ठ से भी होते हैं युद्ध, और शास्त्र से मतलब ओरल युद्ध होते हैं। इधर से तुम एक श्लोक खींच के मारोगे तो सामने से भी एक श्लोक खींच के मारेगा वो, ठीक है, मतलब मुंह से, ठीक है। एक इधर से श्लोक पढ़ा आपने, उधर से भी श्लोक में ही जवाब मिलेगा, जिसने श्लोक खत्म वो हार गया, ठीक है। तो इसको बोलते हैं शास्त्र, ठीक है। चलिए उसके बाद आता है अपना मंडलेश्वर। तो मंडलेश्वर जो है महेश्वर से 10 किलोमीटर की दूरी पर ही ये नर्मदा नदी किनारे बसा हुआ है और नर्मदा पर जल विद्युत परियोजना का बांध निर्माण किया गया है। मतलब नर्मदा नदी का जो परियोजना है वो कहाँ पर है, मंडलेश्वर में है ये, ठीक है। यहाँ से समीप ही चोली नामक स्थान पर अत्यंत शिव मंदिर प्राचीन है और यहाँ बहुत भव्य शिवलिंग की स्थापना हुई है, ठीक है। किस स्थान पर, चोली नामक स्थान पर हुआ, ठीक है। इसके बाद अपन देखते हैं अगला स्थान है अपना ऊन। यह स्थान खरगोन से 18 किलोमीटर की दूरी पर है। ये परमार कालीन है, ठीक है, इसलिए इसको लिखा गया है क्योंकि एक परमारकालीन मध्यप्रदेश में क्या प्रसिद्ध है, खजुराहो का मंदिर, और दूसरा है ऊन का मंदिर, ठीक है। तो परमारकालीन शिव मंदिर और जैन मंदिर के लिए स्थान प्रसिद्ध है। यह एक प्रसिद्ध और प्राचीन महालक्ष्मी नारायण मंदिर भी यहीं पर स्थित है। खजुराहो के अतिरिक्त केवल यही परमारकालीन प्राचीन मंदिर है, ठीक है। एक परमार का मंदिर जो है वो खजुराहो है और उसके बाद जो है वो कौन सा है, ऊन में है, ठीक है, खरगोन में। अगर उसके बाद बात करें तो आता है वंकावा और रावेरखेड़ी, ठीक है। वंकावा रावेरखेड़ी क्यों प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ पर बाजीराव, पेशवा बाजीराव द्वितीय की समाधि है, ठीक है। तो महान पेशवा बाजीराव द्वितीय की समाधि रावरखेड़ी में स्थित है। उत्तर भारत के लिए एक अभियान के समय इनकी मृत्यु यहीं नर्मदा किनारे हो गई थी। वंकावा में नर्मदा के पत्थरों को तराश कर शिवलिंग बनाए जाते हैं, ठीक है। जब देखा होगा मस्तानी मूवी देखी होगी बाजीराव मस्तानी, तो उसमें देखा होगा कि जब बाजीराव बीमार पड़ जाते हैं तब नर्मदा किनारे एक नदी बताते हैं ना कि नर्मदा किनारे बहुत ज़्यादा बीमार पड़ जाते हैं, तो वो यही था कि वो बीमार पड़ जाते हैं और वो यहीं पे मर जाते हैं, ठीक है। तो उनकी जो है समाधि यहीं पर बनाई गई है और बंकावा में जो नर्मदा नदी के पत्थर रहते हैं उनसे शिवलिंग बनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखें अगर अपन तो देजला देवड़ा कुंदा नदी का एक बड़ा बांध है। यहाँ से लगभग 8000 हेक्टेयर में सिंचाई होती है। यह है देजला देवड़ा, ठीक है। उसके बाद आता है श्रीवेल महादेव, ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर रावण ने अपने दस सिर अर्पित किए थे। चलिए देखते हैं, खरगोन से पचपन पचपन किलोमीटर की दूरी पर इस स्थान की मान्यता है कि रावण ने महादेव शिव को अपने दस सर यहीं अर्पण किए थे, इसलिए यह नाम पड़ा था।
ठीक है, सिरवेल महादेव के नाम से, क्योंकि सिर चढ़ाते हैं यहाँ पर। यह स्थान महाराष्ट्र की सीमा से बहुत ही पास है। महाशिवरात्रि पर मध्यप्रदेश एवं महाराष्ट्र से अनेक श्रद्धालु यहाँ दर्शन करने आते हैं। ठीक है, नन्नेश्वर खरगोन से 20 किलोमीटर की दूर यह स्थान प्राचीन शिव मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। खरगोन से सिरवेल महादेव जाते समय ये रास्ते में पड़ता है। ठीक है, कोई खास बात नहीं है। बड़वा और सनावद, सनावद बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है पूरे मध्यप्रदेश में लगभग। ठीक है, क्यों प्रसिद्ध है? ऐसा माना जाता है कि अगर किसी को सांप आप काट खाए, पहली चीज प्रसिद्धता बताता हूँ कि अगर किसी को सांप काट खाए, सनावद में एक बाबा हैं कि जो कि मोबाइल पर ही सर्पदंश का जहर उतार देते हैं। ठीक है, इसलिए प्रसिद्ध है। और दूसरी बात यह है कि विश्व प्रसिद्ध लाल मिर्च जो है वो यहाँ पर सनावद बड़वा में मिलती है। ठीक है, यहाँ का लाल मिर्च की मंडी लगती है, तो इसलिए ज़्यादा प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए अब पढ़ते हैं। तो ये जुड़वा शहर नर्मदा के दोनों ओर बसे हुए हैं, उत्तर की ओर बड़वा और दक्षिण की ओर सनावद। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग जाने के लिए यहाँ से जाना पड़ता है। पुनासा में इंदौर इंद्र इंदिरा सागर जल विद्युत परियोजना के लिए सनावद के पास ही है। बड़वा से मंडलेश्वर, महेश्वर और धामनोद जाया जा सकता है। विश्व प्रसिद्ध लाल मिर्ची की मंडी बेड़िया सनावद के पास ही है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध इसीलिए है लाल मिर्ची की मंडी के लिए और बाबा के लिए। ठीक है, चलिए महत्वपूर्ण तथ्य की बात कर रहे हैं जहाँ सीधे क्वेश्चन बनते हैं। तो खरगोन जिले के पश्चिमी निमाड़ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पश्चिमी निमाड़ के नाम से जाना जाता है। खरगोन जिले को रंगीन जिले का गौरव प्राप्त है। क्यों प्राप्त है? क्योंकि यहाँ पर जो सुनहरे कपास, रंगीन कपास उत्पादन होता है। ठीक है, रंगीन कपास उत्पादन के कारण इसे रंगीन जिले का गौरव प्राप्त है। यह जिला नर्मदा के बड़े शहर बड़ा घाट महेश्वर पर स्थित है। अहिल्याबाई होलकर ने अपनी राजधानी बनाई थी महेश्वर को, यानी महेश्वर किसकी राजधानी थी? सहस्त्रोर्जुन की भी थी और अहिल्याबाई होलकर की भी थी। महेश्वर की साड़ियाँ प्रसिद्ध हैं बहुत ज़्यादा। महाराणा पेशवा बाजीराव की समाधि यहाँ पर। देश का पहला मोबाइल बैंक खरगोन में स्थित है। ठीक है, पहला मोबाइल थाने की बात करें तो वो देवास है और पहला मोबाइल बैंक की बात करें तो वो खरगोन है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर शिव मंदिर है जहाँ रावण ने अपने दस सिर पड़े थे, अपने अंदर पड़ चुके हैं। खरगोन जिले में सिंगाजी का मेला लगता है, बहुत ज़्यादा आईएमपी है कि सिंगाजी का मेला कहाँ लगता है, खरगोन में। यहाँ से क्वेश्चन बनते रहते हैं। सीआईएसएफ का प्रशिक्षण केंद्र बड़वा में, जो खरगोन जिले के अंतर्गत आता है, यानी सीआईएसएफ ट्रेनिंग सेंटर जो है बड़वा में है। महेश्वर बांध खरगोन में है। खरगोन कपास उत्पादन में पहले स्थान पर है मध्यप्रदेश में, और राज्य का कपास अनुसंधान केंद्र खरगोन में है। और निमारनी निमारनी उद्योग प्लास्टर औद्योगिक क्षेत्र, यानी औद्योगिक प्लास्टर का जो प्रमुख क्षेत्र है वो कौन सा है? निमारनी है। ठीक है, तो ये थे इसके प्रमुख बिंदु या प्रमुख तथ्य, जो महत्वपूर्ण तथ्य बोल सकते हैं। ये थी अपनी खरगोन जिले की विस्तृत जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, नए जिले के साथ। और आज रात को नौ बजे क्विज होगी, वो होगी खरगोन जिले की। ठीक है, सभी विद्यार्थियों से, सभी दोस्तों से ये एक रिक्वेस्ट है कि वो सभी क्विज दिया करें। ठीक है, चलिए धन्यवाद, आभार। वीडियो को लाइक करें, डाउट हो तो कमेंट करें और सब्सक्राइब तो तुम करोगे नहीं, इसलिए बोलने से कोई फ़ायदा भी नहीं है। बाकी अगर तुम्हारी इच्छा तो कर देना। बहुत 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 उपहार।